नमस्कार, मैं भाग्यश्री। INBCN news के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। nagpur ग्रामीण अंतर्गत वाड़ी 8वां मील अमरावती राजमार्ग क्रमांक 6 रोड के बगल का बाजार यह प्रमुख बाजारों में से एक माना जाता है, लेकिन बाजार में सुविधाएं कम, समस्याएं ज्यादा है। बाजार में अतिक्रमण और अवैध पार्किंग व गंदगी की समस्या सबसे ज्यादा है, लेकिन इस ओर न तो स्थानीय सरकार और न ही आला अधिकारियों का ध्यान है। बाजार में पार्किंग की कोई सुविधा नहीं है। ग्राहक हो या दुकानदार, सभी को अपने वाहन मुख्य मार्ग पर ही खड़े करने पड़ते हैं। दुकानदारों और रेहड़ी पटरी वालों ने जगह जगह अतिक्रमण किया हुआ है। कई बार तो ऐसे हालत हो जाते हैं कि पैदल चलना भी दूभर हो जाता है। दुकानदारों का कहना है कि बाजार कई वर्ष पुराना है, लेकिन इसके बाद भी बाजार के विकास की ओर न तो अधिकारी और न ही जनप्रतिनिधियों का कोई ध्यान है। दुकानदारों ने बताया कि 8वां मील वाड़ी यह बाजार आयुध निर्माण की जगह है। तकरीबन 1990 के आसपास का यह बाजार है। उससे पहले यहाँ पर जंगल था। 1990 के करीब यह बाजार बना। उसके बाद अब यहाँ पर करीब तकरीबन 200 दुकान हैं। इनमें कपड़े, सब्जी, नाश्ता, जूते, ज्वेलरी आदि के छोटे से लेकर बड़े दुकान हैं। बाजार में बाजार गांव से वाड़ी के इलाकों के लोग भी खरीदारी के लिए आते हैं। विशेषतः यह बाजार अमरावती राजमार्ग के मुख्य सड़क पर बना हुआ है। यहाँ से अमरावती राजमार्ग से जुड़े हर तरफ जाने के लिए बसें जाती हैं। दुकानदारों ने बताया कि यह बाजार स्ट्रीट फूड के लिए ज्यादा मशहूर है। दूर दूर से लोग यहाँ चाट पकौड़ी इत्यादि का जायका लेने आते हैं और साथ ही यहाँ रोजाना बड़ी संख्या में ग्राहकों का आवागमन होता है। बाजार में पार्किंग की सबसे ज्यादा समस्या है। जगह जगह पर पार्किंग के ढेर लगे रहते हैं। बाजार के आगे सड़क पर सभी गाड़ियां लगाते हैं, जिससे आवागमन में काफी समस्या रहती है। कुछ लोग भीड़ के बीच बाजार में गाड़ियों का उपयोग करते हैं। ग्राहक अपने बच्चों के साथ खरीदी करने आते हैं और पार्किंग व्यवस्था के कारण यह बड़ी दुर्घटना भी हो चुकी है, जिस पर किसी का भी ध्यान नहीं होता है। बाजार में ग्राहकों को काफी गंदगी से गुजरना पड़ता है। ग्राहक एवं दुकानदार के लिए पेशाब करने की सुविधा नहीं है। शौचालय होना अति आवश्यक है। कर्मचारी सफाई करने को तैयार नहीं है। आयुध निर्माण के बीच यह सड़क है। नागरिकों के सहायता के लिए गंदगी से गुजरने के लिए दुकानदारों ने बाजार के रास्ते पर सब्जी की पत्तियां डाली है, जिससे कि कीचड़ छिपा है। बाजार में सफाई करने के लिए आयुध निर्माण के सफाई कर्मी कभी नजर नहीं आए हैं, ऐसा ग्राहकों का कहना है। यह जगह ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की जमीन है। सप्ताह में सोमवार, गुरुवार 2 दिन बाजार भरता है। हर साल फैक्ट्री टेंडर निकालती है। लाखों का यह टेंडर होता है। इस वर्ष से पहले सब दुकानदारों से 50 रुपए प्रति दुकान का भाड़ा लिया जाता था, लेकिन आयुध निर्माण के निजीकरण के बाद काम यंत्र लिमिटेड को दिया गया है। यंत्र लिमिटेड प्रति दुकानदार से 100 से 150 रुपए ले रही है। पता चला है कि इस वर्ष का टेंडर होने का है और यंत्र इंडिया लिमिटेड ने बाजार अपनी ओर ले लिया है। बाजार में पार्किंग की व्यवस्था नहीं है, गंदगी बनी हुई है, स्ट्रीट लाइट नहीं है और दुकानदारों के लिए वट्टों का इंतजाम नहीं है।
बड़े बड़े झाड़ अगल बगल में पैदा हुए हैं और ग्राहक तथा दुकानदारों की सुविधा के लिए शौचालय की सुविधा तक नहीं है, जो बहुत बड़ी आपत्ति नजर आ रही है। आयुक्त निर्माणी ने इस समस्याओं की ओर ध्यान देने की सख्त आवश्यकता है।
मी आनंद वानखेडे. आम्ही पुष्कळ वर्षापासून इथे दुकान लावत होतो आणि आतापर्यंत आमची दुकानं चालू होती. इथे काहीच प्रॉब्लेम नव्हता. बाजार चिठ्ठीवाला यायचा, आमच्याकडून जे नियमाने जे पैसे बनतात ते पैसे आमच्याकडून घेत होता. परंतु अचानक मागच्या आठवड्यामध्ये हे डिफेन्सवाले आले, YNDवाले, यांनी ना आम्हाला काही सूचना दिली ना नोटीस दिला आणि स्वतःहून त्यांनी आपल्या मनाने 100-100 रुपये मार्केटवाल्याकडनं वसुली घेतली, जो की नियमानुसार तेवढा बसत नाही. नियमानुसार फक्त 30 ते 40 रुपये प्रत्येक दुकानदाराकडून घ्यायला पाहिजे. त्यांनी आम्ही त्यांना विचारलं, तुम्ही आम्हाला चिठ्ठी देता का? तर म्हणे आम्ही चिठ्ठी नाही देऊ शकत, आम्ही तुम्हाला नेक्स्ट टाईमला देऊ. आता चिठ्ठी घेणं हा आमचा अधिकार आहे, आम्हाला ती चिठ्ठी हवी ना, की आम्ही जो बाजारामध्ये जे दुकानं लावतो आम्हाला ती चिठ्ठी हवी होती. त्यांनी आम्हाला मना केली चिठ्ठी देण्याबद्दल. आणि आज आम्ही मार्केटला सर्व लोक येताना
सूचना नहीं दी है।
काही सूचना नाही दिली. मार्केटला येताना त्यांनी गेटला ताले लावून दिले. आता जे लोकांनी भाजीपाला आणल्या, ज्यांचे पण छोट्या मोठ्या दुकानं आहेत, ते बिचारे काय करतील?
लाखों रुपये
गोरगरीब लोकं, त्यांना त्याचा मार्ग कसा मिळणार? तर त्या मार्गासाठी आम्ही खूप इथे थांबलो. आम्ही 3 वाजतापासून ते 6 वाजेपर्यंत इथे थांबलो, परंतु इथे काहीच त्यांचा असं पोचण्याचा काहीच निर्णय नाही निघाला. शेवटी मग काही असे पॉलिटिकल पार्टीचे लोकं आले व त्यांनी लोकांना कमांड दिली की तुम्ही गेटचा ताला तोडून टाका. आता गेटचा ताला तोडल्यानंतर पण त्यांच्याकडनं कोणी अशी आम्हाला कारवाई करताना कोणी व्यक्ती आला नाही की बाबा नेक्स्ट टाईमला तुमचा जो टेंडर आहे तो आम्ही पास करून देऊ किंवा तुमचा जो बाजार आहे तो चालू करून देऊ. त्यांच्याकडनं म्हणजे आमच्यासोबत असं ह्या पद्धतीनं वागणं सुरू आहे की जसं आम्ही इनलिगल तरीक्यानं बसलेलो आहे इथे. मला तर असं वाटतं की आज हे जे गोरगरीब लोक आहे बिचारे, ज्यांचं जे आज दुकान लावतील तर पोट भरतील आणि पोट भरून आपला संसार चालवतील, त्या लोकांनी काय करायला पाहिजे, त्यांच्यासाठी मार्ग काय आहे? आता ह्या मार्गासाठी लोकांनी काही ना काही सर्वांनी YNDवाल्यांनी सपोर्ट करायला पाहिजे लोकांना. मार्केटची तुम्ही अवस्था बघून घ्या, कुठे कुठे झाडं वाढलेले आहे, कुठे साप निघू शकतात, कुठे पण गंदगी होत आहे, लोकं कुठं पण नाही बाथरूमला चालले आहेत, लोकांना शौचालय नाही आहे इथे, काही अशी काही हायजिनिक असं काही वस्तू आहेच नाही, पार्किंगची पण सुविधा नाही आहे.
एक शौचालय नहीं है पूरा, एक पानी के नल नहीं है, पार्किंग नहीं, शौचालय नहीं, नल के लिए पानी नहीं,
परंतु इथे गाड्या पण चोरी गेलेल्या आहेत, भरपूर लोकांना त्रास होत आहे. हा मोबाईल पण चोरी गेलेला आहे. म्हणजे इथे कोणाचं, तुम्ही जेव्हा सेंट्रल गव्हर्नमेंट हा मार्केटला चालवता, एक मिनटं, तुम्ही जेव्हा सेंट्रल गव्हर्नमेंट ह्या मार्केटला तुम्ही चालवता, यांना तुम्ही आपल्या ॲडवायझरीच्या हिशोबानं चालवता, तर इथे तुम्ही सुविधा द्यायला पाहिजे ना.
सिर्फ पैसेच घेऊन राहिले बस.
इथे तुम्ही आपले 2 चौकीदार लावून द्यायला पाहिजे किंवा तुमचे दरबान लावून द्यायला पाहिजे. इथे जे गैरतरीक्याचे कामं होत आहेत तिथे तुमचं लक्ष असायला पाहिजे, पण इथे काहीच अशी सुविधा नाही. फक्त आला पूर्ण जोर तो बाजारवाल्यावर. आता जे नियमाने पाहसान तर 30 रुपये चिठ्ठी भरपूर झाली आहे, 40 रुपये खूप झाली आहे आजच्या व्हॅल्युएशनच्या हिशोबाने. तुम्ही 100 रुपये जेव्हा मार्केटवाल्याकडून घेता, त्यांची तेवढी क्षमता आहे का? नाही, मोठी दुकानदार ठीक आहे, पण लीगल तरीक्यानं पण तुम्ही 100 नाही घेऊ शकता. तुम्ही 100 रुपये नाही घ्यायला पाहिजे माझ्या हिशोबानं. तुम्ही 30 ते 40 रुपये जे नॉमिनी जे लोकांचं आहे ते तुम्ही घ्याय ना, तुम्ही जास्त पैसे कशाला घेता? आता ह्यासाठी बहुतेक आम्हाला आता दुसरा तरी काही ना काही मार्ग तुम्ही द्या आणि आम्ही आहोत तयार. तुम्ही ज्या पद्धतीने आमच्यासोबत ट्रीट करणार आम्ही त्यासाठी पण उभे आहोत इथे.
परंतु बाजारवाल्यांसाठी तुम्ही काही ना काही करा आमच्यासाठी. Thank you.
मी बोलत आहो सुनील टापरे. आम्ही कास्तकार लोक माल आणतो विकाले, त्याच्या बादमध्ये इथं गाड्यासुद्धा आमच्या धड येत नाही. इथं बादमध्ये आम्ही सब्जीभाजीचे दुकान लावतो, आमच्या दुकानासमोर पुरा चिखल आहे, याची सुविधा बी नाही. पहिले जे चिठ्ठी होती ते कमी होती, आता जे चिठ्ठी आहे ते बहुत वाढून मागत आहे. आम्ही करावं तर करावं का? इथं ना संडास नाही, बाथरूम नाही, सर्व रोडवर जावं लागते आम्हाला. पाणी बी नाही आहे यहाँ पर पिणे का, ना पार्किंग आहे. म्हणायला गेलं तर बहसबाजी करून हे घेते, त्याच्यापासून न बोललेलं कोणाबरोबर ते चांगलं दादा. मग आता आम्हाला मागच्या बाजारला आले ते 100 रुपये मागत होते ते. त्याच्या अंगावर आम्हाला पहिले राहुल भाऊ होते, ते आम्हाला फक्त माल देऊ, आम्ही दुकान लावतो 100 रुपये घे. हे चिठ्ठीवाले मालाचे वेगळे मागते, चिठ्ठी वेगळी 100 रुपये मागते, ते आता 150 रुपये म्हणे.
मी विनायक चरण गजभिये. गेल्या 20 वर्षापासून म्हणजे 2002 ते 3 पासून हा मार्केट चालू झाला आहे. तेव्हापासून या मार्केटमध्ये मी या मन्यारीचं आणि फुटवेअरचे दुकान लावत होतो आणि आतापर्यंत हा मार्केट सुरळीत चालू होता. मागच्या मार्केटपासनं अशी परिस्थिती निर्माण झाली की गेट बंद करण्यात आले आम्हाला पूर्व सूचना न देता, आणि जो टेंडर जात होता तो टेंडर पण पास नाही झाला असं आम्हाला कळलेलं आहे. परंतु जे वायंडीवाले जे अधिकारी लोक या ठिकाणी 100-100 रुपये या प्रत्येक दुकानदाराकडून घेण्याकरता आले होते, हे मला बरोबर वाटलेलं नाही. कारण का जो आजपर्यंत हा मार्केट चालू झाला, मला वाटते 5 रुपयापासून तिकीट चालू होती, आता हा 50 रुपयापर्यंत पोहोचलेला आहे. तर जास्तीत जास्त 5 ते 10 रुपये वाढायला पाहिजे. 100-100 रुपये कुणाकडून 150 रुपये, म्हणजे त्या हिशोबानं हा योग्य वाटत नाही. हा मार्केट सुरळीत चालू झाला राहायला पाहिजे. कारण का ह्या 20 वर्षापासून शेकडो दुकानदार या ठिकाणी भाजीपाल्याचा म्हणा, आणखी अन्नधान्याचा म्हणा, फ्रूटचा म्हणा, मनेऱ्याचा म्हणा, कपड्याचा हा व्यवसाय चालू आहे. परंतु आता अशी परिस्थिती निर्माण झाली, गेल्या 3 वर्षापासून जो corona चा काळ चालू आहे त्यामध्ये सगळ्या गरिबी याच्यामध्ये आलेली आहे. आणि अशा वेळेस जर ही परिस्थिती जर या दुकानदारावर आलं तर त्याने आपला उदरनिर्वाह कशा प्रकारे करावं हा प्रश्न निर्माण झालेला आहे. म्हणून माझी कळकळीची विनंती आहे की हा मार्केट सुरळीत राहावा आणि जे योग्य चिठ्ठी जे भाडा आहे तो योग्य रीतीने घ्यावा आणि जे गेटचे ताले आहेत ते आमच्यासाठी ओपन करून द्यावात आणि दुकानदाराला कोणत्याही प्रकारचा त्रास व्हावा नाही, अशी माझी मनपूर्वक इच्छा आहे आणि मार्केटच्या सगळ्या लोकांची इच्छा आहे.
INBCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट। स्कूली छात्राओं को तृण अनाज की जानकारी होने और इस अनाज से बनने वाले विविध प्रकार के व्यंजन के बारे में मालूमात होने हेतु मौदा तालुका के ग्राम धानला के केंद्रीय स्कूल में पाक कला स्पर्धा का आयोजन किया गया था। इस स्पर्धा का उद्घाटन मौदा पंचायत समिति की गट शिक्षणाधिकारी किरण चिनकुरे के हाथों संपन्न हुआ है। इस अवसर पर सर्वोदय विद्यालय के मुख्याध्यापक संजय गेडे, केंद्र प्रमुख राजू अंबिलकर, पिपरी के मुख्याध्यापक बेले, दनला के मुख्याध्यापक मेश्राम, दहेगांव के मुख्याध्यापक कामले, उपासना पराशर, ललिता राजगिरे उपस्थित थे।
इस स्पर्धा में विविध स्कूल के 25 स्पर्धकों ने हिस्सा लिया था। इस अवसर पर छात्रों ने तृण अनाज से विविध व्यंजन बनाए थे। INBCN news के लिए मौदा से संजय गिरडे की रिपोर्ट। अकोला के जठारपेट इलाके में स्थित स्वर्गीय अरुण दिवेकर सार्वजनिक वाचनालय में आगामी 15 सितंबर से पर्यावरण पूरक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है। 3 दिवसीय इस प्रदर्शनी का समय सुबह 11 से रात 8 बजे तक रहेगा। यह जानकारी डॉक्टर पल्लवी निखिलेश दिवेकर ने मंगलवार की दोपहर आयोजित पत्रकार परिषद में पत्रकारों से हुई बातचीत के दौरान दी। उन्होंने बताया कि शहर में दूसरी आयोजित की जा रही इस प्रदर्शनी में कचरे से विभिन्न प्रकार के टेरारियम, पौधे और जैविक उर्वरक और कीटनाशक, कमल और कमलिनी को प्रदर्शन के लिए रखा जाएगा। टिकाऊ टेराकोटा आभूषण, जड़ी बूटियां और उनकी उपयोगिता, ग्रोबेन, सजावटी सामान, प्राकृतिक सौंदर्य प्रसाधन, पेन, पेंसिल, नोटबुक और पौधों के स्टॉल भी उपलब्ध रहेंगे। इसके साथ ही पहली बार विसावा कक्ष उपलब्ध कराया जा रहा है, जिसके 2 भाग्यशाली विजेताओं को लकी ड्रॉ के जरिए चुना जाएगा। इसी के साथ निसर्ग मेरी पसंद प्रतियोगिता भी आयोजित की गई है, जिसमें शामिल होने के लिए किसी तरह का कोई शुल्क अदा नहीं करना होगा। प्रतियोगियों को अपने परिसर में लिया गया 30 सेकंड से 1 मिनट का वीडियो भेजना होगा, जिसमें पर्यावरणीय घटनाएं जैसे फूलों का खिलना, पक्षियों, चूजों, तितलियों और अन्य कीड़ों का घोंसला बनाना आदि का समावेश रहेगा। पहले 3 विजेताओं को नगद पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। पत्रकार परिषद में दीपाली खरोटे, माधवी तायड़े, डॉक्टर सपना चांडक, स्वप्ना देशमुख, पूनम भाटिया, दीपा राजुरकर, किरण हिरानंदानी, निशा खोसला और डॉक्टर पीयूषा भागड़े उपस्थित थी। INBCN news के लिए अकोला से असगर खान की रिपोर्ट।
डॉक्टर पल्लवी दिवेकर और ये हमारी पूरी लिटिल ग्रीन्स का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है और हम सभी लोग आप सभी का स्वागत करते हैं अकोला में होने वाले पहले पर्यावरण पूरक प्रदर्शनी में, जिसका नाम है लिटिल ग्रीन्स। ये होने वाला है 15, 16 और 17 सितंबर को अरुण दिवेकर सार्वजनिक वाचनालय हॉल जठारपेट और 11 से 8 बजे तक रहने वाला है। इसमें आपको पर्यावरण के लिए अच्छे वाले जो भी प्रोडक्ट्स हैं ये सभी देखने को मिलेंगे। पीकेवी अपना वनौषधि जो रहते हैं और उसके जो उपयोग रहते हैं वो वहाँ पे दिखाने वाले हैं। कमल हो गए या फिर मैं टेरेरियम्स और उसके अनेक जो प्रकार है वो रखने वाली हूँ। दिव्यांग फाउंडेशन की तरफ से eco books, eco pen, eco pencils ये रहने वाला है। टेराकोटा ज्वेलरी है। ऐसे सभी जो अपने नेचर के लिए अच्छे वाले प्रोडक्ट्स हैं वहाँ पे डिस्प्ले किए जाएंगे। तो आप सभी ज़रूर पधारिएगा और देखिएगा कि निसर्ग के या जब हम समीप जाते हैं तो कैसे लगता है।
सावनेर शहर के इंडोर क्रीड़ा संकुल में तालुका स्तरीय विभिन्न गटों की छात्र छात्राओं की मैच कुश्ती स्पर्धा संपन्न हुई। इस स्पर्धा में सावनेर तालुका के स्कूली छात्र छात्राओं ने अपनी कुशल प्रतिभा का परिचय दिया। स्पर्धा का शुभारंभ क्षेत्र के विधायक तथा पूर्व मंत्री सुनील केदार के हाथों जिला परिषद nagpur के पूर्व उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, वरिष्ठ समाजसेवी डोमा साव सावजी, पूर्व नगर सेवक एडवोकेट शैलेश जैन, नीलेश पटेल, सावनेर तालुका मराठी पत्रकार संघ के अध्यक्ष किशोर ढुंडेले, क्रीड़ा संकुल के व्यवस्थापक डॉक्टर योगेश पाटिल आदि मान्यवरों की प्रमुख उपस्थिति में हनुमान जी के चलचित्र का विधिवत पूजन कर लिया गया। इस अवसर पर अपने अध्यक्षीय संबोधन में विधायक सुनील केदार ने कहा कि कुश्ती यह एक पारंपरिक जमीनी खेल है जो ताकत के साथ साथ दिमाग से खेला जाता है। इसके लिए शारीरिक बल के साथ साथ समय सूचकता भी आवश्यकता होती है। आगे वाला पहलवान कितना भी बलशाली हो, उसे युक्ति से पटकनी दी जा सकती है। हार जीत खेल का अभिन्न अंग है, पर हार के डर से मैदान नहीं छोड़ जाते हैं। हार से सबक लेकर फिर मैदान में उतरना ही सही खिलाड़ी की पहचान है, ऐसे विचार व्यक्त कर खिलाड़ियों का उत्साहवर्धन किया। वहीं पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे ने अपने वक्तव्य में कहा कि जमीनी खेल ग्रामीण अंचल की असली पहचान है तथा ग्रामीण अंचल से अनेक खिलाड़ियों ने राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम रोशन किया है। nagpur जिला परिषद के माध्यम से खिलाड़ियों को अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्ध कराने हेतु उनके प्रयास जारी होने की बात इस अवसर पर कही। इस तालुका स्तरीय कुश्ती स्पर्धा में 14, 17 तथा 19 वयोगट के कुल 105 छात्र एवं 70 छात्राओं ने सहभागी होकर स्पर्धा को सफल बनाया। वहीं वरिष्ठ कुश्तीगीर मधु ठाकुर, खड़से सर, मंगेश ठाकरे, आशीष वाघाड़े ने निष्पक्ष पंच की भूमिका निभाकर अपना योगदान दिया। इस अवसर पर युवा समाजसेवी मनोज बसवर, चंदू कामदार, अतुल पाटिल, पूर्व नगर सेवक दीपक बसवार, तालुका क्रीड़ा समन्वयक अशोक चौहान, मनोज पंधारे, चंद्रकांत कोमुजवार, विजय पांडे, दत्ता धोटे, अशोक गायधने आदि प्रमुखता से उपस्थित थे। INBCN news के लिए सावनेर से किशोर ढुंडेले की रिपोर्ट। पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की प्रमुख उपस्थिति में अतुल वांदिले के नेतृत्व में हजारों किसानों के साथ तहसील कार्यालय पर मोर्चा निकाला। ओबीसी सुरक्षा के लिए और किसान के विभिन्न मांगों के लिए एल्गार मोर्चा का आयोजन किया गया। सरकार को ओबीसी समुदाय के आरक्षण पर कोई आंच न करते हुए मराठा समुदाय को आरक्षण देना चाहिए, पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख का बयान। विभिन्न समस्याओं का समाधान कर समुद्रपुर तालुका के लोगों और किसानों को न्याय दिया जाए, ये मांग की गई है। विदर्भ में ओबीसी की सुरक्षा के लिए समुद्रपुर में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी द्वारा एल्गार मोर्चा आयोजित किया गया था। इसका नेतृत्व पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख ने किया है, जबकि एनसीपी के समुद्रपुर तालुका अध्यक्ष महेश सोटिंग ने इसका आयोजन किया था। एनसीपी के राज्य महासचिव अतुल वांदिले ने मोर्चा को नियोजन किया है। इस मौके पर किसानों की विभिन्न मांगों को जल्द से जल्द पूरा करने का भी ज्ञापन दिया गया। इस अवसर पर पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख, जिला अध्यक्ष सुनील राउत, महाराष्ट्र प्रदेश के मुख्य सचिव अतुल वांदिले, जिला निरीक्षक राजाभाऊ ताकसांडे, युवा नेता समीर देशमुख, तालुका अध्यक्ष महेश सोटिंग सहित कई पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता बड़ी संख्या में उपस्थित थे। INBCN news के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट। खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज के हेडलाइंस पर।